दुनिया में महामारी की तीस्वी लहर की दस तक दक्षन अफरीका में कोरोना की तीस्वी लहर दक्षन अफरीका में अचानक बढ़े पॉजिटिव केसे ब्रिटन और ब्रजील में भी तीस्वी लहर का अंदेशा 21 जून से ब्रिटन में लॉकडाउन के खुलने पर अब है और गहराया जी तो क्या तीसरा जोंका टीके को देदेगा धोखा हम ऐसा क्यों कह रहे हैं ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि इसके बारे में कई चीजें ऐसी हैं जो सामने आई हैं इसलिए भी ये चर्चा हो रही है कि दुनिया के कई मुलकों में थर्ड वेव ने दस तक दे दी ये अब सपस्ट होता जा रहा है मसलन देखिए थर्ड वेव को प्रमानित करने वाले हैं थर्ड वेव की आशंकाओं को बल देने वाली कौन सी बाते हैं जो सामने हैं तीसरा जोंका क्या टीके को देगा धोखा उसका पहला चरण ये कि क्या थर्ड वेव आ गई थर्ड वेव अगर नहीं आई है तो क्यों नहीं आई है और आई है तो किन मुलकों में आई हुई दिखाई दे रही है जरा देखिए नए केसिस 9149 और हम बात करना है साथ दिन का और सट के और सट केसिस अगर आप देखें तो साथ दिनों में एक हफ़ते में एवरिज केसिस वहां जो आ रहे हैं 5969 सबसे ज्यादा प्रभावित प्रांत जो है वहां का वो गॉंटेंग है ये क्यों हो रहा है ये दक्षण अफ्रीका में ब्रि सबस्वात में लोगों ने सोचा कि आ रहे हैं केसिस कुछ है इजाफा हुआ है लेकिन ये बहुत ज्यादा सिग्निफिकेंट नहीं है लेकिन बाद में उन्हों ने देखा कि आर नौट वैल्यू बढ़ी हुई है जिससे उनको लगा कि संक्रमन और ज्यादा बढ़ेंगे अब वो दिखने लगा है जरा दिखाए ब्रिटेन में क्या हिजाब किताब है आपने देखा डक्षण अफरीका के संदर में आपने देखा ब्रिटेन के बारे में ये कहा जा रहा है कि यहां रेकॉर्ड इजाफा होने लगा है जो पहले नहीं देखा गया था और अब 21 इसी तरीके से ब्राजील में बच्चों पर कोरोना महामारी की मार देखने को मिल रही है करीब 850 बच्चों की मौत यहां पर हो चुकी है और साव पाउलो इन्यूर्सिटी का दावा है कि ब्राजील में 5 साल तक 200 बच्चों की मौत हो जाएगी और एक साल से कम उम्र के 1600 पहुंचना उसके छीटे आने बाकी हैं और भगवान करें वो ना आएं लेकिन अगर ऐसा